Hello everyone, welcome to my channel. आज हम जन्माष्टमी के उपलक्ष्य में कान्हा जी की ड्रेस बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने तेईस चौबीस इंच लंबा कपड़ा ले लिया है और चार इंच चौड़ा है। तेईस इंच लंबा, चार इंच चौड़ा। उस पर हमने ये लेस लगा ली है। हमने दो तरह की लेस लगाकर उसको तैयार कर लिया है। फिर हम यहाँ पर दो इंच चौड़ाई में और लंबाई में नेफे के लिए छः इंच और दस या बारह इंच चोली के लिए और पगड़ी के लिए दस इंच, इस तरह से लेंगे कपड़ा। अब हम इस पर जिस पर हमने लेस लगाई थी, इससे हम कान्हा जी की ड्रेस बनाकर तैयार करेंगे। इसमें हम प्लेटें डाल लेंगे। इस तरह से प्लेट डालते हुए पूरे को कवर कर लें। इस तरह से हम इसमें प्लेट डालेंगे। ये एक दो तीन नंबर के ladoo gopal के लिए हम बना रहे हैं, क्योंकि हमारा छोटा सा ही कान्हा जी है, इसलिए हम छोटी ही ड्रेस बना रहे हैं। इस तरह से हम इसमें प्लेटें डालेंगे। आप तेईस से लेकर छब्बीस इंच तक ले सकते हैं, जिससे घेर ज़्यादा करने हो तो आप और बढ़ा सकते हैं। इस तरह से हमने पूरे में प्लेट डाल ली है और इसको हम नाप लेंगे। दोनों तरफ से हम इस तरह से मोड़कर इस पर मशीन कर लेंगे। दोनों साइड में ही हम मशीन करेंगे। डबल मोड़कर इस तरह से हम इस पर सिलाई कर लेंगे। इसी तरह हम दूसरी तरफ भी करेंगे। धागे को काट लें। अब हम छः इंच लंबा कपड़ा लेंगे, इसको हम दोनों तरफ से मोड़ लेंगे और छः इंची हमारे एक घेर हैं, इन पर हम इसको बेल्ट की तरह लगा देंगे। पहले हम कपड़े को उल्टा रखेंगे और इस पर सिलाई कर लेंगे, फिर पलट कर हम इसे थोड़ा थोड़ा सा मोड़ कर उसको डबल मोड़ लेंगे, नेफा बनाकर तैयार कर लेंगे। नेफे में फिर हम डोरी डालेंगे। इस तरह से सिलाई करते हुए पूरे पर सिलाई कर लें। हमने पूरे पर सिलाई कर ली है। अब हम इसको इस तरह से मोड़ लेंगे।
एक तरफ से रह गया था, इधर से भी हम मोड़ कर तैयार कर लेंगे। दोनों तरफ से मुड़ जाएगा, फिर हम नेफे को मोड़ेंगे। धागे को काट लेंगे, सफाई से काटें और फिर हम इसे उल्टा करके इस पे मशीन चला लेंगे। इस तरह से बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे थोड़ा सा मोड़ेंगे, फिर इस तरह से डबल मोड़ लेंगे। इसमें एक डोरी डाल लेंगे। डोरी पहले डाल लें या बाद में डालें। इस तरह से हम इस पर एक डबल सिलाई कर लेंगे। नीचे की ड्रेस बनकर तैयार हो जाएगी डोरी डालने के बाद। फिर हम इसकी चोली बनाकर तैयार करेंगे। इस तरह से सिलाई करते हुए जितनी सफाई से आप सिलाई करेंगे उतना ही सुंदर ये दिखाई देगा। हमने कान्हा जी के ड्रेस घर पर ही बना ली है। हमने जन्माष्टमी की तैयारी सब घर से की है। कल हम भोग के लिए सभी सामग्री बनाकर तैयार करेंगे। इस तरह से हमने इस पर सिलाई कर ली है। अब हम एक डोरी लेंगे, उसको इसमें डाल लेंगे। इस तरह से बनकर तैयार हो गया है। आप कोई भी कपड़ा लेकर अच्छे से सुंदर सी ड्रेस लेस लगाकर बना सकते हैं। आप सूट ड्रेस भी बना सकते हैं। इस तरह से हमने एक दो इंच चौड़ा और दस से बारह इंच लंबा कपड़ा ले लिया है। इसका हम ब्लाउज ऊपर की चोली बनाकर तैयार करें। दस इंच है, दस ग्यारह इंच के लगभग है। अब हम इसको जैसे हमने दिखा था उस तरह से दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा मोड़ मोड़ कर डबल कर लेंगे इस तरह से। और इधर से भी अब हम इसको डबल करेंगे। इसकी सिलाई कर कर फिर हम इस पे लेस लगाएंगे। जो लेस हमने नीचे वाले घेर वाले पार्ट पर लगाई है उसे भी हम इस चोली में भी लगाकर तैयार करेंगे। अच्छी तरह से इस पर सिलाई कर लें। सिलाई करके इस पे लेस लगा ले। पूरे पर हम इसी तरह से सिलाई कर लेंगे। हमने पूरे पर सिलाई भी कर ली और लेस भी लगा दी।
इस तरह से हम एक साइड में लेस लगा लेंगे। लेस लगाकर हमने कुछ इस तरह से इसको बना लिया है। दोनों तरफ से हमने इसको एक दूसरे के ऊपर रखकर इसको बना लिया है। इसको पहनाकर इस पर डोरी भी लगा सकते हैं और नई ऊपर से इस तरह से घेर वाले को पहनाकर ये डोरी कस के बांध सकते हैं। डोरी पर हमने ये पम पम लगा ली है। इस तरह से ड्रेस बनकर तैयार हो गई है। अब हम पगड़ी बनाकर तैयार करेंगे। आपका Ladoo Gopal जितना बड़ा हो उसके सिर के चारों तरफ से घुमाकर उस तरह से हम पगड़ी बनाकर तैयार करेंगे। हमने ये छः सात इंच लंबा कपड़ा लिया है और उसको भी उसी तरह से मोड़ लिया है। अब हम इसको इस तरह से क्रॉस में करके इस, इसको इस तरह से हम करेंगे। फिर एक टाका लगा दे, फिर इसको पलट ले, पलट कर इस दोनों को आप पीछे जोड़ दें। इन दोनों पर हम इस तरह से यहाँ रख कर सिलाई कर लेंगे। सिलाई करके हम इस पे ऊपर कलगी लगा लेंगे या कोई भी सौ पीस आप लगा ले, ऐसे भी आप इसको लगा सकते हैं या कोई लेस लगा लें। इस तरह से हमने इसको बना लिया है। अब हम इस तरह से ऊपर की तरफ इस तरह से ये लेस का बनाकर हमने प्लेटें डालकर लेस का बना लिया है। इसको हम यहाँ पर लगा देंगे। आप दूसरे कपड़े का भी लगा सकते हैं, क्योंकि हमारा Ladoo Gopal बहुत छोटा है, इसीलिए हमने छोटा सा बनाकर तैयार किया है। इस तरह से बनाकर हम इसको तैयार कर लेंगे। सुई धागे की हेल्प से इसमें हम टाँके लगा लेंगे। इस तरह से kanhaki pagdi भी बनकर तैयार हो गई है और ऊपर का चोली भी बन गई है और नीचे के घेरदार लहंगा भी बनकर तैयार हो गया है, फ्रॉक फ्रॉक जिसको बोलते हैं। इस तरह से हमने kanhaki dress बनाकर तैयार कर ली है। ये देखने में कुछ इस तरह की लगेगी। इस तरह से हमने kanhaki dress बनाकर तैयार कर ली है। ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। अगर आपको पसंद आए आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।